Hello friends, RSS teaching centre में आपका स्वागत है। आज हम सुपर ट्वेंटी का अगला वीडियो यानी कि ट्वेंटी वन वीडियो स्टार्ट करेंगे। इससे पहले हम ट्वेंटी वीडियो अपलोड कर चुके हैं और अभी टाइम एंड वर्क का भी दूसरा वीडियो अपलोड कर दिए हैं, जो स्टूडेंट न्यू है वो देख सकते हैं, ठीक है। तो आज हम ट्वेंटी वन वीडियो सुपर ट्वेंटी का स्टार्ट करते हैं नंबर वन से। फर्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि दो घन जिनमें से प्रत्येक का आयतन सात सौ उनतीस सेंटीमीटर क्यूब है, उन यानी कि उन्हें आपस में जोड़ा जाता है तो दोनों घनों को जोड़ने पर बने घनाभ का कुल क्षेत्रफल क्या होगा। ध्यान दीजिएगा, घन का जो दिया हुआ है आयतन सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस आयतन दिया हुआ है, यानी कि ए क्यू बराबर सात सौ उनतीस, यानी कि किसका क्यू है, तो ए बराबर हम कहेंगे कि नौ का क्यू है, ए बराबर नौ हो जाएगा, है ना। लेकिन कह रहा है क्या कि आपस में जोड़ा जाता है, दो घन को आपस में जोड़ा जाता है, एक घन इस तरह से होगा, फिर एक एक घन और आपस में जोड़ा गया होगा, है ना, आपस में जोड़ा गया होगा, और भुजा बराबर कितना आया, ये नौ आया, तो ये नौ होगा, ये नौ होगा, ये नौ होगा, है ना, ऐसे रूप में ना। तो हम पूछ रहा है क्या हमसे, कह रहा है कि दोनों घनों को जोड़ने पर बने यानी कि घनाभ का कुल क्षेत्र क्षेत्र क्या होगा। तो ध्यान दीजिएगा, कुल घनाभ का क्षेत्र क्या होता है, यानी कि घनाभ का संपूर्ण क्षेत्र क्या होता है, इसका सूत्र तो होता है two into L B plus B H plus L H होता है, यानी कि घनाभ के यानी कि कुल कुल क्षेत्र बराबर यही हो जाएगा। अब देखिए ये तो ई एल पूरा हो जाएगा, तो नौ नौ अठारह, एल का मान कितना अठारह हो जाएगा, बी का मान कितना हो जाएगा नौ हो जाएगा, और एल बी एच, एच भी नौवे हो जाएगा, कितना हो जाएगा ऊंचाई कितना नौ। अब बैठा लीजिए, तो two into L B, L कितना है ये नौ हो जाएगा जी, नौ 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 अठारह हो जाएगा, नौ नौ अठारह, लंबाई अठारह न हो जाएगा, तो एल बी, तो एल अठारह और गुने बी कितना है, बी नौ है, प्लस बी एच, बी कितना है नौ है, और एच भी नौ है, प्लस एल एच, एल कितना है अठारह है, और एच कितना है नौ है। कैलकुलेशन कीजिए, अठारह नमा बरसठा से प्लस नौ नमा इक्यासी प्लस अठारह नमा बरसठा से एक सौ बासठ, जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा, दो तीन दो पाँच छः आठ छः चौदह, चौदह छः बीस के जीरो एक एक दो और दो चार, और ये जो इंटू में था तो ये गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, गुना कीजिएगा दो गुने चार सौ पाँच बराबर आठ सौ दस हो जाएगा। तो इसका सही आंसर आठ सौ दस सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो ये कुछ नहीं करना था, सूत्र पर बैठाना था। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में करा है कि एक बल्लेबाज की ग्यारह पारी में उस उसके सौ रन का स्कोर के कारण औसत पाँच रन बढ़ जाता है। ग्यारह पारी में कितना था, ग्यारह पारी में सौ रन था, ग्यारह पारी में सौ रन था। तो बोला कि ग्यारहवीं के बाद उसका औसत क्या होगा, ग्यारह में दस था तो दसवीं में कुछ औसत होगा, जिसके कारण कितना बढ़ रहा था, तो पाँच बढ़ रहा था। हम पिछला वीडियो में भी बोले थे कितना बढ़ा था, पाँच। तो कुछ नहीं कीजिए, तो ग्यारहवीं पारी के बाद उसका औसत रन क्या था, तो ये बढ़ रहा है ना, तो बढ़ेगा तो घटा देना, तो दस पचे पचास, इसमें क्या करना है, घटा देना है, तो कितना आ जाएगा, पचास आ जाएगा, यही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, करा एक आदमी एक रुपया में पाँच पेन खरीदता है और एक रुपया में चार के यानी कि एक के चार यानी कि एक रुपया में चार बेचता है, तो उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा। तो रुपया ऊपर वस्तु नीचे होता है, एक रुपया में पाँच पेन, एक रुपया में पाँच पेन, उसके बाद एक रुपया में चार पेन बेचता है, एक रुपया में चार पेन बेचता है। ये जो होता है खरीदे वाला, ये होता है बेचे वाला, चार एक चार क्रय मूल्य, ये बेच बेचेगा तो पाँच, ये विक्रय मूल्य हो गया। आप सोचिए चार में खरीदेगा पाँच में बेचेगा तो लाभ होगा, कितना के लाभ हो रहा है, एक के लाभ क्रय मूल्य पर प्रतिशत है, सौ से कर लीजिएगा, काटिएगा तो पच्चीस प्रतिशत आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कोई व्यापारी एक घड़ी को चार सौ पचास रुपया में खरीदता है तथा इसकी सूची मूल्य पर निर्धारित करता है, दस परसेंट बट्टा देने के बाद बीस परसेंट लाभ हो तो घड़ी का क्रय मूल्य क्या हुआ। सूची मूल्य यानी कि अंकित मूल्य, कोई चीज़ लाते हैं ना तो उसका मूल्य कुछ और आता है, लेकिन अपने आप यानी कि अपने मन से उस पर स्टिकर लगा के बढ़ा के यानी कि अंकित कर देते हैं, इसका मूल्य इतना है और उसी पर छूट देते हैं। तो बोला कि 450 में खरीदा तो क्रय मूल्य कितना है, 450 है, लेकिन बोला कि सूची मूल्य पर निर्धारित करता है और 10 परसेंट बट्टा देता है। बट्टा मिलता है अंकित मूल्य पर, बट्टा किस पर मिलता है, अंकित मूल्य पर, बात याद रखिएगा अंकित मूल्य पर। अंक बट्टा के मतलब क्या है, बट्टा का मतलब कह सकते हैं छूट, तो छूट किस पर मिलेगा, अंकित मूल्य पर। अंकित मूल्य का मतलब होता है कि आप खरीदे कोई वस्तु बेचने के लिए बीस रुपया में, लेकिन आप घर में लाएं और स्टिकर आप अंकित कर दिए तीस रुपया का, अब उसी पर छूट दीजिएगा, नहीं बढ़ा के दिए हैं अंकित किए उसी पर नहीं दीजिएगा छूट। आप थोड़ी है कि बीस में खरीदे हैं और बीस में छूट दीजिएगा, वो कभी नहीं, क्रय मूल्य पर छूट थोड़ी मिलता है, अंकित मूल्य पर मिलता है। कितना आप अंकित स्टिकर लगा के किए उस पर अंकित मूल्य पर छूट मिलता है। तो वही बोला है, मान लेते हैं कि अंकित मूल्य सौ और छूट दिया है कितना, छूट दिया है कितना, दस परसेंट का बट्टा दिया है, तो दस परसेंट बट्टा देगा यानी कि छूट, तो सौ में दस परसेंट बट्टा देगा यानी कि नब्बे में देगा, तब पर भी कह रहा है कि बीस परसेंट लाभ होगा। अब ध्यान दीजिएगा, आप लाए थे बीस रुपया में बात के मतलब, अब अपना मन से स्टिकर यानी कि अंकित कर दिए तीस रुपया के, अब छूट भी दे रहे हैं तब पर भी लाभ हो रहा है, इसका मतलब बढ़ा के अंकित किए हैं उसी पर नहीं लाभ होगा। तो यहाँ पर बोला है कि दस परसेंट छूट देने के बाद भी बीस परसेंट लाभ होता है, तो हम कहेंगे दस परसेंट छूट देंगे तो नब्बे, तब पर भी बीस परसेंट लाभ, तो हमें दस क्रय मूल्य निकालेंगे, तो इसका तुलना बीस परसेंट लाभ एक सौ बीस से हमें दस क्रय मूल्य निकाल लेते हैं, तो सौ से काटिए जीरो जीरो पाँच तई छः पंद्रह छक्का नब्बे, पंद्रह पचे पचहत्तर। सही में इसका क्रय मूल्य था कितना, सही में इसका क्रय मूल्य पचहत्तर था, सही में इसका क्रय मूल्य कितना था, पचहत्तर था, लेकिन पच्चीस रुपया बढ़ा के अंकित किए थे, तो क्रय मूल्य का ही रेशियो आ गया। अब मेन राशि देखिए चार सौ पचास रुपया क्रय मूल्य, तो क्रय मूल्य की तुलना क्रय मूल्य से पचहत्तर से और गुने कर रहा है कि घड़ी यानी कि लाभ, तो घड़ी का मूल्य क्या होगा, तो सौ से गुना कर दीजिए, काट छाट लीजिए, पच्चीस चौ सौ, पच्चीस तिया पचहत्तर, यही काटिएगा तीन से तीन इकाई तीन, और तीन इकाई तीन, तीन पचे पंद्रह, यानी कि फिर पंद्रह चौ साठ, यानी कि कितना आ जाएगा, छः सौ आ जाएगा। यही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, करा एक त्रिभुज जिसका शीर्ष दिया हुआ है और दिया हुआ है कितना, माइनस चार और माइनस तीन दिया हुआ है, और कितना दिया हुआ है, एक दिया हुआ है चार और एक दिया हुआ है, यही ना इसका क्षेत्र पूछ रहा। एगो के एक्स मानना एक बाई एक, एगो के एक्स है एक बाई एक, एक एक्स है एक बाई है। तो इस, इस टाइप के क्वेश्चन में कुछ नहीं करना है, किसी को हमको ये को जीरो कर देना है, इसको कर दीजिए जीरो या इसको कर दीजिए जीरो या इसको कर दीजिए जीरो, जो आसान होता है उसको कीजिए। तो हम इसको करते हैं जीरो। अच्छा इसको जीरो करेंगे, प्लस यानी कि माइनस चार है तो कितना करेंगे कि जीरो होगा, तो हम कहेंगे कि प्लस चार कर देंगे ना तो जीरो हो जाएगा, माइनस चार प्लस चार बराबर जीरो। इसको भी कितना करेंगे तो जीरो होगा, तो माइनस तीन है तो प्लस तीन कर देंगे तो जीरो हो जाएगा। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं। अब कुछ नहीं, जितना प्लस किए हैं इसमें भी ऐड कीजिए और इसमें भी, तो प्लस किए हैं एक्स में चार, तो एक्स में चार ऐड करेंगे तो एक पहले से एक चार और ऐड करेंगे तो चार एक पाँच, बाई में पहले से दो और इसमें ऐड किए, ऐड करना पड़ेगा कितना, तीन, तीन और दो पाँच। अब देखिए इसमें आप ऐड कीजिए चार चार आठ, इसमें ऐड कीजिए तीन एक चार। अब कुछ नहीं करना है, नज़दीक के नज़दीक से दूर के दूर से गुना कर दीजिए, तो पाँच चौके बीस और आठ पचे चालीस, माइनस चालीस, अब बटा में दो करेंगे तो चालीस में से बीस गया तो ऐसे कहिएगा कि माइनस बीस होगा बटा दो, काटिएगा तो माइनस दस, तो ये माइनस में नहीं लिया जाता, याद रखिएगा। आंसर कितना आ गया, दस आ गया, ये प्लस में ही होगा, ठीक है ना। तो कितना हो जाएगा, प्लस में ही दस होगा, तो इस ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, करा है किसी बहुभुज के चौवालीस विकर्ण है, इसकी भुजाओं की संख्या क्या होगा। मेन राशि जो दिया हुआ है चौवालीस विकर्ण है, क्या है, विकर्ण है, तो विकर्ण की तुलना विकर्ण से करेंगे। विकर्ण के फॉर्मूला क्या होता है, N into N minus three by two होता है। और एक चीज़ आओ, ये क्या चीज़ का निशान है, बराबर का, यहाँ पर कौन ऐसा मान पुट करे कि इतना आ जाए, वही आंसर हो जाएगा। कैलकुलेशन काहे ला कीजिएगा, मान पुट कर दीजिए। पहला ऑप्शन नो है, नो धरते हैं तो नो रखेंगे तो नो, और नो रखेंगे यहाँ पर में से तीन गया तो छो, तो नो और गुने छो और बटा दो चौवालीस आता है, नौ तिया सत्ताईस आता है, ये नहीं रखाएगा। दूसरा ऑप्शन देखते हैं, सी नंबर ग्यारह रखते हैं, ग्यारह रखेंगे तो आता है ग्यारह, ग्यारह गुने ग्यारह में से तीन गया कितना? आठ, और बटा दो, दो से चार, ग्यारह चौ चौवालीस, चौवालीस अभी रहा, इधर भी चौवालीस है, तो ऑप्शन कौन पुट करेंगे तो आ जाएगा सी, या तो कैलकुलेशन करेंगे तो टाइम लग जाएगा, कुछ नहीं किए। ये जो दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, विकर्ण दिया हुआ है, तो विकर्ण की तुलना विकर्ण से, विकर्ण का होता है फॉर्मूला क्या, N into N minus three by two हो जाएगा, मान पुट किए आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है, राहुल की आयु उसके पिता के वर्तमान आयु से आधी है। राहुल और पिता कह सकते हैं कि पिताजी और राहुल, ऐसे भी पिता बड़ा होते हैं, तो कह रहा है कि राहुल की आयु पिता की आयु से आधी, यानी कि पिता के दो मानेंगे तो राहुल के, काहे कि ये पिता से आधी है, ये वर्तमान में दिया हुआ है। उसके बाद बोला पंद्रह वर्ष पहले, पंद्रह वर्ष पहले बोला कि पिता के आयु, उसकी आयु अपने पिता के आयु का एक तिहाई, एक तिहाई के मतलब पिता, ऐसे भी बड़ा वाला पार्ट पिता में दीजिएगा, एक तिहाई यानी कि पिता तीन तो पुत्र एक यानी कि राहुल एक। तो बोला है पाँच वर्ष बाद राहुल की आयु क्या होगा, तो ध्यान दीजिएगा वर्तमान और पंद्रह वर्ष पहले में पंद्रह वर्ष के अंतर है। यहाँ पर देखिए अंतर सेम नहीं, अंतर सेम करेंगे तो नीचे के अंतर तीन और एक में अंतर दो के, तो ऊपर में दो से गुना करेंगे, और दो और एक में एक के अंतर तो एक में इसमें गुना करेंगे, अंतर अब सेम आ गया। देखिए एक के अंतर तीन और चार में एक के अंतर, तो इसका तुलना एक से पूछ रहा है किसका, तो करा पाँच वर्ष बाद राहुल की आयु, हम यदि राहुल के निकालेंगे ही तो वर्तमान में निकलेगा राहुल के, रेशियो जो दिया हुआ है वर्तमान के, तो राहुल के निकलेगा वर्तमान के, दो एक आए दो, तो पंद्रह दूनी तीस, वर्तमान में तीस। अब कहेंगे कि मैं वर्तमान में तीस साल का हूँ तो पाँच साल बाद कितना हो जाएंगे, तो पाँच ऐड कर दीजिएगा। उसी प्रकार से राहुल का तीस आया वर्तमान में, पाँच साल बाद पूछ रहा है, पाँच और जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो कह रहा है कि एक त्रिभुज का सबसे बड़ा और दूसरा सबसे बड़ा कोण क्रमशः चार अनुपात तीन के अनुपात में है। सबसे छोटा कोण सबसे बड़े कोण का आधा है। त्रिभुज के सबसे छोटे कोण और सबसे बड़े कोण के बीच का अंतर क्या हुआ, ध्यान दीजिएगा। त्रिभुज, त्रिभुज में जानते हैं तीन भुजा होता है ना जी, जिसमें दिया हुआ है सबसे बड़ा और दूसरा बड़ा, सबसे बड़ा और दूसरा बड़ा, तो एगो छोटा हो जाएगा। तो सबसे बड़ा और दूसरा बड़ा का अनुपात है चार अनुपात तीन, और छोटा देखा क्या बोला कि सबसे बड़ा का आधा है, तो ये चार है तो ये दो है। अब ध्यान दीजिएगा त्रिभुज में तीनों कोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी होता है ना, तो हम कहेंगे तीनों कोण का योग अस्सी, यहाँ पर तीनों कोण का योग तीन दो पाँच चार नौ। पूछ रहा हमसे क्या पूछ रहा है कि बड़े सबसे बड़े कोण के बीच कर रहा है ना कि सबसे छोटे कोण और सबसे बड़े कोण के अंतर पूछ रहा है। तो सबसे बड़ा कोण कितना चार और सबसे छोटा कोण कितना दो, तो इसका अंतर, अंतर के मतलब घटा के, तो चार में दो घटेगा तो दो के अंतर यानी कि दो, नौ दूनी अठारह बेदुनी चालीस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है, मस्त बीबीआई क्वेश्चन है। करा है क्या कि किसी जार में चार अनुपात एक के अनुपात में दो द्रव ए और बी के मिश्रण है। यदि मिश्रण में से दस लीटर निकाल कर उसकी जगह दस लीटर यानी कि दस लीटर द्रव बी डाल दिया गया, यह अनुपात बदल कर दो अनुपात तीन हो जाता है, तो जार में द्रव ए कितना लीटर था। ध्यान दीजिएगा, जब द्रव डाला जाता है तो ध्यान दीजिए, करा ए और बी, ए और बी जो दिया हुआ है कितना है, चार अनुपात कितना है, एक है, लेकिन बोल रहा है क्या दस लीटर निकाल कर उसकी जगह दस लीटर द्रव बी डाल रहा है, तो बी डाल रहा है तो अनुपात हो जाता है दो अनुपात तीन हो जाता है। एक चीज़ ध्यान दीजिए, दस लीटर निकाल कर मिश्रण में दस लीटर निकाल कर उसके जगह पर दस लीटर द्रव बी डाल रहा है। अच्छा द्रव बी डालेगा, हम पढ़ाए थे ना रेशियो में कि बी डालेगा तो ए को बराबर कर देना था, द्रव बी डाल रहा है तो हम ए को बराबर करेंगे, ए बराबर कैसे होगा, ऊपर चार है इसको चार करना है तो बराबर कैसे होगा, तो कहिएगा बराबर है ना करना है, ऊपर चार है ये दो है तो इसमें हम दो से गुना कर देंगे तो बराबर हो जाएगा चार चार ये भी चार। रेशियो कहता है कि इसमें दो से गुना किए तो इसमें भी दो से गुना कीजिएगा, इतना हो गया। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ दस लीटर बी डाला था, कै लीटर डाला था, दस लीटर, यहाँ पर कितना के अंतर है, देखिए ये बराबर हो गया चार ये चार, ये तो बराबर हो गया, लेकिन यहाँ अंतर रहेगा तो तीन दूनी छः या एक में पाँच के अंतर, तो इसका तुलना पाँच से। और ये टाइप में हम पहले टोटल निकालते हैं, पहले टोटल निकालते हैं, ये टाइप अलग ढंग का है, ठीक है ना। तो दो दूनी चार और तीन दूनी छः, छः चार दस, टोटल दस हो गया, तो कहेंगे कि पाँच दूनी दस, दस दूनी बीस। अब कहेंगे कि टोटल तो बीस आ गया, कितना आ गया टोटल बीस। अब कहेंगे कि टोटल के तुलना ऊपर वाला टोटल से चार एक पाँच से ए निकालना है तो चार से, बी निकालना है तो एक से, किसका पूछ रहा है ए का, तो चार से इतना करना पड़ेगा। पाँच चौबीस चार चौ सोलह आ जाएगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, कई बार पूछ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कह रहा है तीन घंटे क्रमशः पंद्रह बीस और तीस मिनट के अंतराल पर बजती है, यदि ये प्रातः ग्यारह बजे बजे तो एक साथ आगे एक साथ कब बजेगी। ध्यान दीजिएगा, पंद्रह है, बीस है और तीस है, पंद्रह है, बीस और तीस मिनट के अंतराल में बजेगा, और बोला कि यदि प्रातः ग्यारह बजे बजा है तो अगला बार कितना बजे बजेगा, है ना। तो कुछ नहीं करना है, इसका एलसीएम ले लीजिएगा, पंद्रह बीस और तीस का एलसीएम लीजिएगा तो साठ आ जाएगा, और ये जो दिया हुआ है मिनट में, तो ये जो एलसीएम आ गया साठ आ गया, तो साठ मिनट ही आया, तो साठ मिनट का मतलब कहेंगे कि एक घंटा के बाद बजेगा। इसका एलसीएम लीजिएगा तो उतना मिनट के बाद बजेगा, तो इसका एलसीएम लिए तो साठ आया, यानी कि साठ मिनट के बाद बजेगा, और साठ मिनट के मतलब समझेंगे कि एक घंटा के बाद बजेगा, तो ग्यारह बजे बजा था तो एक घंटा के बाद बजेगा, यानी कि कितना बजे बज जाएगा, बारह बजे बज जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, करा दो व्यक्ति कुलदीप और आगर कर अलग अलग काम करते हुए क्रमशः आठ और बारह घंटे में एक खेत में लगी फसल को काट सकते हैं। वे एक एक घंटे की कार्य अवधि में वैकल्पिक रूप से काम करते हैं, जिसके जिसमें कुलदीप नौ ए एम से आरंभ करता है और कटाई तो कटाई खत्म कब होगी। याद रखिएगा बारी बारी का क्वेश्चन है, सिर्फ इसमें टाइम दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं।
एक दिया हुआ है कुलदीप, एक दिया हुआ है अगरकर। कुलदीप को क्या लिख देते हैं, अगरकर को ये लिख देते हैं। बोला है क्या कि ये आठ आई बारह घंटे में जोत सकते हैं, इसका एलसीएम लेंगे, इस समय दिया हुआ है, समय का उल्टा क्षमता हो जाएगा, तो इसका एलसीएम लेंगे तो चौबीस, आठ या चौबीस, बारह दूनी चौबीस, किसी को गुना करेंगे तो हमको टोटल चौबीस काम करवाना है। कितना काम करवाना है, चौबीस। अब ध्यान दीजिए, अब एक दिन ही करेगा, एक दिन ही करेगा, टोटल कई दिन करेगा, टोटल दो दिन करेगा। एक दिन ही करेगा, एक दिन ही करेगा, टोटल कई दिन करेगा, दो दिन करेगा। दो दिन में होगा काम कितना, तो तीन दो पाँच काम होगा। एक दिन ही करेगा, एक दिन ही करेगा, टोटल दो दिन करेगा। दो दिन में हुआ काम कितना, तीन दो पाँच काम हुआ। हमको करवाना है चौबीस काम, हमको करवाना है चौबीस काम, तो हम कहेंगे कि दो दिन में तो पाँच काम हुआ, हमको चौबीस काम करवाना है। तो याद रखिएगा, हम कहेंगे कि कितना से गुना करें कि चौबीस आ जाए, यहाँ पर कितना रखे कि चौबीस आ जाए या उसे कम आए, ज़्यादा नहीं। यदि पाँच रखते हैं तो पच पचे पच्चीस, ये चौबीस है, पाँच से तो नहीं होगा, तो चार रखते हैं तो पाँच चौके बीस, और चार से इधर गुना किए हैं तो इधर भी चार से गुना करेंगे, इधर दिन आएगा। तो हमको हो गया पाँच चौके बीस काम, हमको करवाना कितना है, हमको चौबीस काम करवाना है। अभी भी बचा हुआ है चार काम बचा हुआ है। कई काम बचा हुआ है, चार काम। अब क्वेश्चन में कह दिया है जिसमें कुलदीप पे नौ ए एम में कार्य आरंभ करता है, पहले अब कुलदीप करेगा नौ ए एम में, तो पहले कुलदीप करेगा, कुलदीप की क्षमता कितना है, तीन है, तो हम इसको एक दिन करवा देते हैं, बारी बारी वाला में एक एक दिन करवाते हैं, तो हम अभी भी हमको ब-, बचा हुआ है चार काम, बीस काम हुआ है चार काम, तो हम एक दिन कुलदीप को करवा देते हैं, तो इन्हें लिख देते हैं कि एक दिन करवा रहे हैं कुलदीप को, और एक दिन में करेगा तीन, तो तीन करेगा तो बीस तीन तेईस काम। अभी भी कितना बचल है, एक काम बचा हुआ है, तो आप किसको करवावेंगे, अगरकर को। अगरकर के क्षमता कितना है, दो है, हमको काम करवाना है एक के, तो हमको तेईस, हमको तेईस काम में कितना दिन लगा, तो कहेंगे कि चार दूनी आठ एक नौ दिन लग गया। कितना दिन लग गया, नौ दिन। अब कहेंगे, अब कहेंगे क्या कि हमको कितना काम बचा हुआ है, एक काम बचा हुआ है। कहेंगे कि हमको एक काम बचा हुआ है, और काम कौन करेगा, अगरकर करेगा, कई की क्षमता से, दो की क्षमता से, तो इतना दिन लग जाएगा। कितना लग जाएगा, इतना घंटा लग जाएगा, साढ़े नौ घंटा, साढ़े नौ घंटा लग जाएगा। तो जोड़ दीजिए यहाँ से साढ़े नौ घंटा, ये नौ ए एम में शुरू हो रहा था, उसके बाद भी साढ़े नौ घंटा लग जाएगा। तो जोड़ सकते हैं कि दस ग्यारह बारह एक दो तीन चार पाँच छः और आधा घंटा साढ़े छः कर सकते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि साढ़े छः हो जाएगा। नौ ए एम से साढ़े नौ घंटा और जोड़िएगा तो छः बज के यानी कि साढ़े छः पी एम हो जाएगा। इतना तो आपको करना पड़ेगा, सिंपल क्वेश्चन है।
चला आगे ध्यान दीजिए। और टाइम एंड वर्क में कल जो टाइप स्टार्ट करेंगे ना उसमें बारी बारी से स्टार्ट करेंगे, और अभी भी जो ग्रुप डी में पढ़ रहा है ना उसमें बारी बारी वाला जरूर पूछता है। तो हम अगला नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे बारह नंबर। करा है नीचे दिए गए चित्र में बी सी डी समानांतर, बी सी व डी समानांतर है, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल पच्चीस सेंटीमीटर, पच्चीस वर्ग सेंटीमीटर तथा समलंब चतुर्भुज बी सी डी का क्षेत्रफल चौबीस वर्ग सेंटीमीटर तथा डी चौदह, तो बी सी क्या होगा, ध्यान दीजिएगा। एक फिगर दिया हुआ है और इसमें बोल दिया है ए ए डी ई और दिया हुआ है क्या, बी सी दिया हुआ है, बी सी दिया हुआ है, है ना। क्वेश्चन में कह रहा है क्या कि ए बी सी का क्षेत्रफल पच्चीस है, ए बी सी का क्षेत्रफल ही कितना है, पच्चीस है, और बोल रहा है हम्म अब बोल रहा है बी सी डी का क्षेत्रफल, B C D, B C D, B C E D का क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है, चौबीस दिया हुआ है। हमको कह रहा है कि डी चौदह है, कह रहा है कि डी ई चौदह है, ई जो है चौदह है, तो हमसे पूछ रहा है क्या बी सी की लंबाई, हमसे ई पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, ई पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है हमसे, ए पूछ रहा है, बी पूछ रहा है। तो हम कर सकते हैं ना, लिखेंगे कि बी ई, बी ई स्क्वायर बराबर ऐसे लिख सकते हैं इसे बी सी यानी कि बी सी बटा D E, D E square बराबर बी सी स्क्वायर बराबर ये पूरा क्या हो जाएगा, ए बी सी का क्षेत्रफल हो जाएगा, ए बी सी का क्षेत्रफल हो जाएगा, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, और D E, D E square बराबर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ई पूरा का क्षेत्रफल हो जाएगा, ए डी ई का क्षेत्रफल, ए डी ई का क्षेत्रफल हो जाएगा। तो अब कर देते हैं, तो हम कहेंगे कि डायरेक्ट यहाँ पर लिख दे, काला नीचे करते हैं, ए बी सी का क्षेत्र का मतलब ये कितना दिया हुआ है, पच्चीस दिया हुआ है, और ए डी का क्षेत्रफल, ए डी ई का क्षेत्रफल यानी कि पूरा, तो पच्चीस इसका क्षेत्रफल आई चौबीस, तो ये दोनों जुट नहीं जाएगा ये पूरा क्षेत्रफल, तो ये हो जाएगा कितना, उनचास हो जाएगा। अभी जो बी सी है ये डी ई है, डी के तो मान दिया हुआ है जी, तो हम इसके जगह पर डी के मान धर दें, ऐसे एक लाइन और नीचे जाएगा, ऐसे यहाँ पर हो जाएगा, तो डी यहाँ पर धर देते हैं, ठीक है। देखिए डी ई यहाँ पर हम धर देते हैं, तो डी ई चौदह है तो चौदह के स्क्वायर हो जाएगा। अब करते हैं क्या, ये जो स्क्वायर है हम इस साइड में कर देंगे तो ये अंडर रूट हो जाएगा, तो अंडर रूट इधर कर देंगे तो बी सी बराबर बी सी आई तो हटेगा तो चौदह, हम लिखेंगे नहीं, अंडर रूट कर रहे हैं, लेकिन हम अंडर रूट करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। ये अंडर रूट करेंगे तो कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा। एक स्टेप छुपा लिए हैं, अब काटिए, अरे कुछ नहीं किए हैं, ये स्क्वायर है ना, ये अंडर रूट हो जाएगा तो ये पाँच हो जाएगा, ये अंडर रूट हो जाएगा सात हो जाएगा। अब काटिए ना, सात दूनी चौदह, पाँच दूनी दस, यानी कि कह सकते हैं बी सी बराबर दस आ जाएगा। बी सी बराबर कितना आया, दस आया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, तो ये इसका ऑप्शन नंबर कौन हो जाएगा, सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि एक समभुज की एक भुजा की लंबाई कितना है, छब्बीस सेंटीमीटर और इसके विकर्ण की लंबाई अड़तालीस सेंटीमीटर, दूसरे विकर्ण की लंबाई ज्ञात कीजिए, यही पूछ रहा है ना। तो ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कि समभुज है ना, सम मने बराबर बाहु मने भुज, निकालिए ना फिर विकर्ण के पूछ रहा है, ये ज़्यादा ज़्यादा अरे समझ जाइएगा। चला ध्यान दीजिएगा, कह रहा है भुजा की लंबाई छब्बीस है, छब्बीस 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 दे दीजिएगा, भुजा की लंबाई सब ये कह रहा है कि एक विकर्ण की लंबाई अड़तालीस, एगो विकर्ण है तो एक विकर्ण ऐसे भी आएगा, तो एगो के दिया हुआ है अड़तालीस यहाँ से यहाँ, बात का मतलब तो ये चौबीस चौबीस में बढ़ जाएगा। अब सोचिए, आपको तो पाइथागोरस याद है, हम ये इसी में ले लेते हैं तो आपको पता चल रहा होगा। एगो बोले थे ना तीन चार पाँच, पाँच बारह तेरह, और इसका गुना जो पाइथागोरस से होता है, तो देख रहे हैं ये छब्बीस आया इसका दुगना किया है, ये चौबीस आया है इसका दुगना किया है, तो अगला के दुगना पाँच दूनी दस हो जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा, इसमें हम देखेंगे, सॉरी इसमें देखेंगे कि छब्बीस है और ये चौबीस है, ये चौबीस है और ये छब्बीस है, तो अगला ये कितना हो जाएगा, ये दस हो जाएगा। अब एक साइड ये दस है तो ये भी दस हो जाएगा, तो हमसे तो यही पूछा है, तो दस दस बीस हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और पाइथागोरस ट्रिपलेट जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो कह रहा किसी धनराशि पर पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष में बारह सौ इकसठ रुपया चक्रवृद्धि ब्याज के रूप में प्राप्त होता है, तो वह धनराशि बारह सौ जो इकसठ है मेन राशि क्या है, चक्रवृद्धि ब्याज, पाँच प्रतिशत तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज है, तो चक्रवृद्धि ब्याज की तुलना चक्रवृद्धि ब्याज से गुणे सौ काट छाट कीजिएगा आंसर आएगा। और पाँच प्रतिशत तीन वर्ष के मान आधा है तो ठीक है, नहीं तो मान निकालने के लिए क्या करते हैं कि करते हैं कि three R plus three R square plus R cube, अब बटा में जो है ना जितना आता है उसके बाद चार अंक के बाद दशमलव दे देते हैं, यही करते हैं। तो हमको तो याद है, नहीं याद है तो धरेंगे यहाँ कि पाँच के क्यू एक सौ पच्चीस, तो पच्चीस लिखेंगे, बाकी एक, फिर पाँच के स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस या पचहत्तर एक छिहत्तर हो जाएगा, फिर पाँच या पंद्रह, यानी कि आ जाएगा पंद्रह छिहत्तर पच्चीस, ऐसे चार अंक के बाद दशमलव देते हैं। तो इसका तुलना सी आई निकल गया, इसका तुलना इससे करेंगे, यानी कि पंद्रह दशमलव छिहत्तर पच्चीस या गुना सौ, कैलकुलेशन कर लीजिए, काट छाट कीजिएगा तो शायद आठ हज़ार आएगा। आठ हज़ार कितना, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी में हो जाएगा। तो इतना आपको करना पड़ेगा, मान निकालिए आराम से निकल जाएगा, कैलकुलेशन जो भी है करिए आप। उसके बाद अगला क्वेश्चन बोल रहा है क्या कि ए ने बी को पाँच हज़ार रुपया दो वर्ष के लिए तथा सी सी को तीन हज़ार रुपया चार वर्ष के लिए एक ही दर से उधार दिए। उसने उन दोनों से ब्याज के रूप में कुल बाईस सौ रुपया प्राप्त किए तो ब्याज की दर कितनी होगी? ब्याज पूछ रहा है ना, तो कुछ नहीं करना है, ब्याज पूछ रहा है, यहाँ पर दोनों का ब्याज दिया हुआ है तो ब्याज निकालिए। तो मूलधन ब्याज कैसे आएगा, मूलधन गुने समय गुने यानी कि दर और बटा सौ हो जाएगा। एक का एक का और दिया हुआ उसका भी इसी प्रकार से लिखेंगे कि मूलधन गुने समय गुने दर बटा सौ, इतना क्या लिखे, डायरेक्ट कर लीजिएगा कि मूलधन दिया हुआ है कितना, कितना दिया हुआ है पाँच हजार, मूलधन पाँच हजार और गुने समय दो वर्ष और दर कितना दिया हुआ है, दर नहीं दिया हुआ है, दर निकालना है। और अगला के लिए कितना बटा सौ कर लेंगे। अगला के लिए कितना दिया हुआ है, तीन हजार दिया हुआ है, तीन हजार दिया हुआ है, समय चार दिया हुआ है, आर नहीं दिया, दर नहीं, तो आर टू मान लेते हैं, बटा में सौ। आई दोनों को मिला के जो ब्याज आएगा, इस मेन राशि जो दिया हुआ है बाईस सौ, दोनों का ब्याज है, तो ये दोनों का ब्याज बाईस सौ है, तो इसका तुलना ब्याज से कर रहे हैं। अब काट छाट लीजिए, दो सुना से दो सुना, पाँच दूनी दस, यानी कि सौ आर प्लस दो सुना से दो सुना, चार तिया बारह, एक सौ बीस आर हो जाएगा आर टू। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर टोटल बाईस सौ जो आ गया ब्याज आ गया, यहाँ पर टोटल कितना आर वन और आर टू, समझ नहीं, ये, ये पहला ब्याज, ये दूसरा दर है, पहला दर है, दूसरा दर, तो सौ यानी कि एक सौ बीस कितना हो जाएगा, तो दो सौ बीस हो जाएगा, तो ये दो सौ बीस हो जाएगा, यानी कि आर वन और प्लस आर टू कितना हो जाएगा, ये दो सौ बीस है ना, तो दो सौ बीस से हम, ये दो सौ बीस से हम इसको काटेंगे तो दस बार में, दस बार में कटेगा ना, तो इसका जो आंसर आ जाएगा दस आ जाएगा, इसका जो आंसर आ जाएगा दस परसेंट, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। कुछ नहीं किए, यहाँ पर सौ है, यहाँ पर एक सौ बीस है, तो एक सौ बीस और सौ दो सौ बीस, और दो सौ बीस से जब हम काट देंगे तो कितना आ जाएगा, इसको डायरेक्ट ऐसे कर सकते हैं ना कि दो सौ बीस है, इसको काटेंगे का एक मतलब यहाँ, यहाँ पर एक स्टेप हम छुपा लिए हैं, यानी कि बाईस सौ इतना रहता, तो इसे काटेंगे तो ये दस बार में कटेगा ना, दस बार में कटेगा, बस यही तो पूछ रहा है। तो ब्याज की दर दस परसेंट, तो बस आज भर इतना ही रहने देते हैं, ठीक है। यदि समझ में आए तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करें।